Hi friends, this is Manish from Sunshine Home Design और मेरे इस चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। जो मैं आपके साथ में आज शेयर करने जा रहा हूँ वो एक बहुत ही सुंदर सा बढ़िया सा छोटा जी प्लस टू का duplex प्लान है। इसको आप सिंगल ग्राउंड फ्लोर भी बना सकते हो अगर आपका रिक्वायरमेंट छोटा है तो। आ, पर यहाँ पे हमने हमारे क्लाइंट के लिए जी प्लस टू का बनाया है। और जो चैनल जो व्यूवर्स मेरे चैनल पे नए हैं मैं उन्हें कहना चाहूँगा कि आपका प्लॉट जो है किसी और डायरेक्शन का रहेगा, मे बी आपकी रिक्वायरमेंट कुछ और रहेगी, फिर भी आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि मैंने इस प्लान बनाते समय जो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट फुलफ़िल करते समय जिस तरीके से प्लान हमने बनाया है, जिस तरीके से स्पेसेस हमने क्रिएट की है, जो जो फैसिलिटीज़ हमने यहाँ पे दी है, वो डेफिनेटली मैं दावे के साथ में कह सकता हूँ कि आपको पसंद आएगी और वो फैसिलिटीज़ आप आपके घर में बिल्कुल अडॉप्ट करोगे, ये मेरा दावा है। तो घर जो है हमारा, ये जो प्लान है West Facing है, वेस्ट प्लस साउथ की तरफ से भी इसके रोड है इस प्लॉट के। ग्राउंड फ्लोर जो है वो प्लॉट जो है तीन हज़ार स्क्वायर फीट का है और जो ग्राउंड फ्लोर का कंस्ट्रक्शन है वो पंद्रह सौ बीस, फर्स्ट फ्लोर पंद्रह सौ बीस, सेकंड फ्लोर पंद्रह सौ बीस, इस तरीके का जी प्लस टू। और एक लोअर ग्राउंड यहाँ पे देख सकते हो हमने दिया है लोअर ग्राउंड। तो हमारा वेस्ट की तरफ से क्लाइंट का मेन घर का रेसिडेंस का एंट्रेंस है और जहाँ पे हमने कार पार्किंग दिया है। साउथ की तरफ से दो गेट से, एक गेट से मेड जो है वो यूटिलिटी एक्सेस कर लेती है और दूसरा जो गेट है यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ से लेबर वर्कर कुछ आएँगे और डाउन स्टेयर जाके एक मिनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का उनका जो है प्लान है। तो कैबिन और प्रपोज्ड वर्किंग एरिया हमने यहाँ पे दिया है। तो ये लोअर ग्राउंड है, जैसे Vastu के हिसाब से आप अगर पचास परसेंट से नीचे घर बनाते हो तो that is called is your basement. अगर अगर आप सिक्सटी फोर्टी का कॉन्सेप्ट यूज़ करते हो, यानी चालीस परसेंट ही आप गड्ढे में घर बना रहे हो, ज़मीन के अंदर जा रहे हो, और सिक्सटी परसेंट या फिर सेवेंटी थर्टी का भी रेशो रखते हो, सेवेंटी परसेंट ऊपर आ जाएगा, तीस परसेंट ही नीचे जाएगा, तो that is called as your lower ground and that is very well adopted in Vastu. तो यहाँ पे हमने इस लोअर ग्राउंड का प्रोविजन किया है। तो क्लाइंट का हमारा रिक्वायरमेंट क्या था? West Facing, और क्लाइंट का रिक्वायरमेंट था कि हमारा हमारे जो घर में जो है हर विंडो से जो है गार्डन दिखाई देना चाहिए, हर रूम से ग्रीनरी दिखनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, और बाकी जो एरिया है, बाकी जो नेबर नेबरिंग प्रॉपर्टीज़ है, जो रोड है, वहाँ की जो वेहिकुलर ट्रैफिक की मूवमेंट है वो कम से कम दिखाई पड़े और उसका कम से कम यानी सेग्रीगेट हो जाए घर, इस तरीके से। तो गार्डन का उनका स्ट्रॉन्ग रिक्वायरमेंट था। तो हमने क्या किया है, एक गार्डन हमने उनको दिया है वेस्ट की तरफ और एक गार्डन हमने दिया है नॉर्थ ईस्ट की तरफ। तो ये नॉर्थ ईस्ट का जो गार्डन है, ये घर के पीछे के साइड में है, जिसे हम लोग कहते हैं बैकयार्ड गार्डन। तो बैकयार्ड गार्डन का कॉन्सेप्ट जो है, ये बहुत ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट है। काफ़ी सारे बंगलोज़ में हम देखते हैं कि घर के सामने गार्डन बना देते हैं और घर के पीछे जो है एक नॉर्मल सा वेंटिलेशन के लिए सेटबैक दे देते हैं जहाँ से बस नॉर्मल सा वेंटिलेशन आता है। अब दिक्कत क्या होती है कि घर के सामने का गार्डन है तो सामने गार्डन दे देते हैं लोग और घर के सामने क्या होता है, घर के सामने होता है रोड। रोड पे वेहिकुलर्स मूवमेंट होते हैं, बाकी की प्रॉपर्टीज़ भी आपके घर के तरफ देख सकते हैं, जो सामने के प्लॉट से भी लोग देख सकते हैं। तो सामने गार्डन में प्राइवेसी नाम की चीज़ जो है वो बहुत ना के बराबर होती है। तो बैकयार्ड गार्डन में कैसा होता है, आप दिन भर बैठ सकते हो। सामने गार्डन में आप बैठ के खाना खाओगे तो सबको दिखाई देगा, पर पीछे गार्डन में आप प्रॉपर डाइनिंग लगा के पूरा एकदम पार्टी प्लेस उसका हो जाता है, बाकी लोगों को दिखेगा नहीं, इस तरीके से भी दे सकते हो। बच्चे आपके पीछे गार्डन में खेल रहे हैं तो जैसे उन्हें कोई देख नहीं सक रहा है, सकता है, सेफ हो जाते हैं बच्चे। जिस सामने आजकल बहुत काफ़ी अनसेफ सा माहौल हो गया है, कुछ चोर वोर चोरी भी करके नज़र रख के चोरी वोरी करके लेके जाते हैं, कुछ सामान आपका पड़ा रहेगा तो उन चीज़ों को भी आप जैसे बैकयार्ड में कुछ चीज़ें आपकी बाहर रहेगी तो भी आपको इतना आ, उनका टेंशन नहीं रहता है कि ठीक है उनको घर में लेके आना, ठीक है पड़ी रही, it's okay, तो क्योंकि वो विजिबल नहीं रहती है रोड से। तो ये बहुत अच्छे फ़ायदे बैकयार्ड गार्डन के होते हैं। तो हम कुछ स्टेप चढ़ के वेस्ट से, आप देख सकते हो मेन एंट्री हो गया, कार पार्किंग होगा सत्रह फीट बाय अठारह फीट छः इंच का, दो कार पार्किंग का रिक्वायरमेंट फुलफिल किया है। कुछ स्टेप चढ़ के आप पीछे गार्डन में भी जा सकते हो, कुछ पार्टी है तो पीछे के लिए हमने रास्ता दिया है। कुछ स्टेप चढ़ के आप यहाँ पे आ जाते हो प्लिंथ लेवल पे वेस्ट में, और यहाँ पे हमने प्लिंथ लेवल पे ही गार्डन दिया है। अभी प्लिंथ लेवल का गार्डन यानी कह सकते प्लिंथ लेवल का गार्डन यानी आप कह सकते हो एलिवेटेड गार्डन। एलिवेटेड यानी जैसे आपका ग्राउंड जो है वो नीचे है और जो आपका प्लिंथ होता है, घर का ओटा होता है, वो लगभग आप तीन फीट चार फीट ऊपर रखते हो। तो जो हमारा गार्डन है वो प्लिंथ लेवल पे हमने दोनों गार्डन, पीछे का सामने का दोनों प्लिंथ लेवल पे दिया है। उससे फ़ायदा क्या होता है? इससे फ़ायदा एक होता है कि जैसे गार्डन आपका लोअर हाइट पे है तो कुछ भी गेट से जैसे मानो अंदर आ गया, कुछ कहीं से कीड़ा मकोड़ा, सांप, बिच्छू या फिर कुछ आ गया, कनखजूरा आ गया, तो ये सब चीज़ों का प्रॉब्लम जो है एलिवेटेड गार्डन में बहुत कम होता है। आप वहाँ पे बैठे हो, लॉन लगाया है, तो ये सब चीज़ों से आप सेफ हो जाते हो क्योंकि गार्डन घर के लेवल से ऊपर है, तो कीड़े मकोड़ों की ये प्रॉब्लम एक नहीं रहती है आपको। तो एलिवेटेड गार्डन हमने यहाँ पे दिया है। एंट्री मेन डोर में हमने आप देख सकते हो, मेन डोर में दिया है हमने डबल डोर। अब डबल डोर यानी देख सकते हो एक बाहर खुलने वाला डोर है और ये अंदर खुलने वाला डोर है, तो अलग अलग डोर है। अंदर खुलने वाला जो डोर है वो हमारा रेगुलर डोर रहेगा, लेकिन हमारा जो बाहर खुलने वाला डोर होता है वो हमारा जो है वो इस तरीके का जाली का डोर हम बाहर से दे सकते हैं, जिसमें अभी आप देखिए इस डोर में जो है आ, स्टील भी यूज़ करते हैं, लोहे की जाली होती है, सीएनसी कट जाली है ये। तो यहाँ से आपको घर में जो है वो हवा भी आ जाती है, प्लस इसमें मॉस्किटो नेट लगा के आप इसे जैसे हवा आ जाएगी लेकिन मॉस्किटोज़ नहीं आएंगे। प्लस आप एक रात के समय में इनकेस डोर खोल रहे हो तो आपको बाहर भी कौन है ये दिख जाता है और आप अनसेफ भी नहीं रहते हो। इस तरीके से ये डबल डोर जो है हम कंपलसरी हमारे हर घर में देते हैं। तो मेन एंट्री जो आप यहाँ पे देख सकते हो, एंट्री जो है सीधी हमारे लिविंग रूम या ड्राइंग रूम ऐसे एरिया में नहीं होती है। एंट्री एक जिस एरिया में होती है जिस उसे हम कहते हैं फोयर, जहाँ पे आप जूते चप्पल निकाल के रख सकते हो, जहाँ पे हम शेल्व्स देते हैं, थोड़ा सा ब्यूटी एलिमेंट्स देते हैं। यहाँ पे आप बैठ के देखिए जूते चप्पल पहन सकते हो। इस तरीके का एक प्रोविज़न हमने फोयर का यहाँ पे रखा है, जो कि हम हमारे घर ज़्यादा से ज़्यादा घरों के प्लान्स में रखते हैं। तो एक तरफ पड़ता है फोयर से ड्राइंग। ड्राइंग क्लाइंट की रिक्वायरमेंट थी कि कोई भी बाहर का बंदा आए तो उसको डायरेक्टली घर में अंदर ना लिया जाए, क्योंकि बहुत सारे अनजान लोग होते हैं या फिर घर के अंदर की प्राइवेसी हमारी रहनी चाहिए, दिखना नहीं चाहिए एक्टिविटीज़ क्या चल रही है। पर अभी उनसे मिलना है, मिलने आए हैं, बात करना है, बैठना है तो डिस्कस करना है, तो उनके लिए एक अलग से ग्यारह फीट बाय दस फीट का छोटा सा कमरा ड्राइंग रूम हमने यहाँ पे दिया है। अगर कोई गेस्ट आपके आ रहे हैं, उन्हें रुकना है आपके यहाँ पे, तो वो भी इस रूम में रुक सकते हैं। यहाँ पे बेड भी हमने दिया है, वार्डरोब भी दिया है, टीवी, काउच ये सब दिया है, तो रुक भी सकते हैं और ये टॉयलेट भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस कमरे का और बाकी घर से जो है कम से कम कनेक्टिविटी ना के बराबर है और विजिबिलिटी भी बहुत कम रहता है। इस तरीके का ड्राइंग रूम का प्रोविज़न हमने यहाँ पे किया है। फोयर से एक तरफ आ जाते हो आप, 25 फीट 8 इंच बाई 13 फीट का ये लिविंग रूम है। अभी आपको ये देखना है कि यहाँ पे डाइनिंग है, लिविंग है और ये फोयर है। फोयर में भी आप यहाँ पे देख सकते हो ये सीएनसी कट ब्यूटीफुल पार्टीशन हमने यहाँ पे दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये शेल्फ किस तरीके से दिया है कि आपकी जैसे एक ब्यूटीफुल एलिमेंट भी हो जाता है और आपको जो है स्टोरेज भी हो जाता है और आपके घर के अंदर पूरी विजिबिलिटी भी नहीं होती है। इस तरीके से ये शेल्फ हमने यहाँ पे दिया है, पार्टीशन शेल्फ। तो एक तरीके से काफ़ी बड़ा सा हॉल आपका यहाँ पे हो जाता है। यहाँ पे लिविंग और डाइनिंग दोनों कंबाइन है, दोनों एक साथ में है।
तो डाइनिंग के एक तरफ पड़ेगा आपका बेडरूम 16 फीट बाय 12 फीट का, जिसमें अटैच ड्रेसिंग और बाथरूम हमने यहाँ पे दिया है। और एक तरफ आपके ईस्ट में पूजा पड़ेगा और दूसरी तरफ किचन 11 फीट बाय 9 फीट 4 इंच का। हाथ धोने के लिए बेसिन हमने यहाँ पे दिया है डाइनिंग से खाना खाने के बाद में एक अलग से, और जो बर्तन है धोने के लिए एक अलग से सिंक भी दिया है, डबल सिंक का दिया है। एक सिंक हमारे कुकिंग प्लेटफॉर्म में है जो कि सब्ज़ी धोने के लिए आ, होगा, या फिर आपको कुक पकाना है तो कुछ यूटेंसिल्स धोने हैं तो उनके लिए होगा। बट बाकी अगर आपका खाना खाना हो चुका है, झूठे बर्तन है, तो उसके लिए एक अलग से हमने यूटिलिटी में सिंक लगाया है, वहाँ पे आप वो बर्तन रख सकते हो और बाहर से मेड भी उसे धो सकती है, आप भी उसे धो सकते हो। और यहाँ पे यूटिलिटी एरिया इस तरीके से दिया है कि वहाँ पे कपड़ा भी सुखा सकते हो, वॉशिंग मशीन भी रख सकते हो, कुछ बेसिक सा स्टोरेज भी यहाँ पे आपके यूटिलिटी में हो जाएगा। इस तरीके का क्लोज यूटिलिटी हमने यहाँ पे दिया है। तो आप यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ नोट कीजिए, जैसे डाइनिंग में आप खाना खा रहे हो तो और या फिर लिविंग में बैठे हो तो आपको पीछे की तरफ का गार्डन पूरा दिखाई पड़ेगा, क्योंकि ये विंडो जो है यहाँ पे वो फ्रेंच विंडो का प्रोविजन किया है, जो कि हमारे फ्लोर से शुरू होता है ना, वो विंडो फ्लोर से तल एकदम नीचे से शुरू होता है। तो यहाँ से और एलिवेटेड गार्डन है, तो एलिवेटेड गार्डन में जैसे कीड़े मकोड़ों का इतना ज़्यादा इशू नहीं होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एलिवेटेड गार्डन, यानी आपको गार्डन लिविंग डाइनिंग से भी दिखाई देगा, लिविंग में बैठे हो सोफ़ा पे वहाँ से भी दिखाई देगा, किचन में आप घूम रहे हो कुछ एक्टिविटीज़ आपकी चल रही है तो ये डोर से भी आपको गार्डन दिखाई पड़ेगा, पूजा से भी गार्डन दिखाई देगा, बेडरूम से भी आपको गार्डन दिखाई पड़ेगा, और आपके सामने के ड्राइंग रूम से भी आपको सामने का गार्डन दिखाई पड़ेगा। प्लस और एक देखिए कि स्टेयरकेस से ऊपर जा रहे हो या नीचे जा रहे हो तो यहाँ पे वॉल जो है नहीं है, तो आपको यहाँ से भी आपका गार्डन का विजिबिलिटी रहेगा। यानी पूरा नेचर जो है वो आपको लगेगा कि आपने घर के अंदर पुल इन किया है, आपको एकदम बहुत ही एनवायरनमेंट फ्रेंडली और हर तरी तरफ से एक नेचुरल व्यू पूरे घर में घूमते समय रहेगा। इस तरीके का हमने गार्डन भी सिचुएट किया है, विंडोज़ भी सिचुएट किए हैं और कमरे भी सिचुएट किए हैं। अच्छा, तो हमारा जो घर है वो जी प्लस टू का है, ठीक है, ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट और सेकंड। तो यहाँ पे स्टेयरकेस तो दिया ही है, प्लस हमने यहाँ पे क्या किया है, एक लिफ्ट का लिफ्ट का प्रोविज़न किया है।
तो लिफ्ट जो है, काफ़ी लोग लिफ्ट का प्रोविज़न करते, ठीक है, लिफ्ट आप बाद में लगाइए ना, लेकिन लिफ्ट का प्रोविज़न तो प्लानिंग स्टेज पे आप कर सकते हैं, क्योंकि दिन ब दिन लाइफस्टाइल हमारी ऊपर जा रही है और लिफ्ट के कॉस्ट जो है लगभग अभी ढाई लाख से लिफ्ट का स्टार्टिंग है। आप अगर मल्टीपल कंपनीज से कांटेक्ट करोगे तो लिफ्ट के प्राइजेस भी काफ़ी हद तक कम हुए हैं। तो ये पूरा ग्लास लिफ्ट का प्रोविज़न हमने किया है, fully cylindrical glass, toughen glass रहेगा और सर्कुलर ग्लास रहेगा। ये मैं आपके साथ में इसका एक फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ सैंपल के लिए। काफ़ी इजी टू इंस्टॉल और बच्चों के हिसाब से भी काफ़ी हद तक ये सेफ लिफ्ट है। तो लिफ्ट से आप आ जाते हो आपके फर्स्ट फ्लोर पे या फिर स्टेयरकेस से, ठीक है। तो ऊपर के फ्लोर में, जैसे नीचे के फ्लोर में दो बेडरूम है, एक गेस्ट्स के लिए, एक आपका बेडरूम रहेगा। ऊपर के फ्लोर के लिए फिर से दो बेडरूम्स हैं, एक बेडरूम 12 फीट बाई 16 फीट का, उससे अटैच हमने यहाँ पे ड्रेसिंग रूम दिया है और हमने यहाँ पे अटैच दिया है बाथरूम। तो जो बेडरूम के बारे में बताना चाहूँगा, बेडरूम में सबसे पहले हमने उसका जो है बेड सेट किया है as per Vastu, किस तरी किस तरफ सोना चाहिए। तो साउथ की तरफ सो सकते हैं, वेस्ट की तरफ भी सो सकते हैं, ईस्ट की तरफ भी सो सकते हैं। तो प्रेफरेंसेस होते हैं, वेस्ट बच्चों के लिए ईस्ट का प्रेफरेंस देते हैं, बड़े बुज़ुर्ग हैं तो उनके लिए भी ईस्ट का दे सकते हैं। रेगुलर जो है आपको गहरा नींद सोना है साउथ की तरफ देते हैं, ऑप्शन नहीं है तो वेस्ट की तरफ भी दे देते हैं, लेकिन नॉर्थ की तरफ स्लीपिंग पोजीशन नहीं होता है as per Vastu. तो यहाँ पे हमने साउथ की तरफ जो है वो सोने का प्रोविज़न दिया है। आप उसके बाद में हमने वार्डरोब सेट किए हैं, विंडोज़ विंडो सेट किए हैं गार्डन की तरफ। जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे इस साइड नीचे गार्डन है, तो इस बालकनी में आके आप नीचे की गार्डन की विजिबिलिटी आपको मिल जाएगी। बड़े पेड़ लगाएंगे अशोका के, जो कि आपके दो फ्लोर तीन फ्लोर तक दिख जाते हैं, तो उसका विजिबिलिटी आप व्यू, उसका व्यू आपको इस मास्टर बेडरूम के विंडो से डायरेक्टली आ जाएगा। इस तरीके से बड़ा विंडो हमने ईस्ट की तरफ दिया है। ईस्ट से आपको सनलाइट भी काफ़ी हद तक घर के अंदर आ जाएगा। अल्ट्रा वायलेट रेज जो हमारे काफ़ी बेनिफिशियल होते हैं सनलाइट से, वो आपको मिलेंगे। तो ईस्ट की तरफ के विंडो यहाँ पे हमने बड़ी दिए हैं। और क्रॉस वेंटिलेशन के लिए टीवी का पोजीशन सेट करने के बाद में छोटा विंडो दिया है। तो क्रॉस वेंटिलेशन के लिए दो विंडो हम लोग दे, देते हैं, मैक्स टू मैक्स देने चाहिए ताकि रूम में जो है हवा घूमती रहे। दूसरा विंडो कितना भी छोटा क्यों ना हो, वेंटिलेटर क्यों ना हो, एक सेकंड प्रोविज़न होना चाहिए, एक विंडो और एक वेंटिलेटर या विंडो का छोटा विंडो कॉम्बिनेशन होना चाहिए। ड्रेसिंग जो है पाँच फीट बाय सात फीट छः इंच, नहाने के बाद में बाहर आके आपको ड्रेस रेडी होना है तो एक ड्रेसिंग का एरिया हमने दिया है।
अभी बाथरूम जो है हमारा साढ़े सात फीट बाय छः फीट आठ का बाथरूम है, आठ इंच का। अब बाथरूम जो है, काफ़ी सारे लोग बाथरूम एज it is बना देते हैं, एक छोटा सा सात फीट बाई चार फीट या ऐसा कुछ। लेकिन बाथरूम का साइज़ जो है कम से कम दस फीट बाय पाँच फीट या कम से कम साढ़े आठ फीट बाय साढ़े चार फीट का तो भी होना चाहिए। अगर ये साइज़ का आप बाथरूम लेते हो तो ही जाके उसमें आप डिवाइड कर सकते हो गीला एरिया और सूखा एरिया। यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लू कलर का हमने जो एरिया दिया है वो यहाँ पे हमारा ग्लास लग जाएगा और ये शावर एरिया, नहाने का एरिया हो जाएगा। और ये यहाँ पे सीट का प्रोविज़न, टॉयलेट सीट का दिया है और यहाँ पे दूसरी तरफ हमने जो दिया है वो बेसिन का प्रोविज़न दिया है और ये सूखा एरिया रहेगा। अभी आप लोग बोलो, कई लोगों का होता है कि ठीक है हमारा ज़्यादा इंटीरियर का बजट नहीं है, फिर हम लोग ग्लास पार्टीशन और ये सब चीज़ों में ठीक है नहीं जाएंगे, तो उस केस में भी फिर भी आप क्या कर सकते हो, ये जो मैं दिखा रहा हूँ, आप शावर एरिया जो है वो एरिया फाइनल करके उसका फ्लोर जो है वो थोड़ा सा एक टाइल डाउन रख सकते हो। प्लस आपका ग्लास का ग्लास का बजट नहीं है तो आप, या फिर ग्लास लगाना है, बजट है वो लगाना नहीं, फिर भी आप शावर कर्टन्स दे सकते हो। शावर कर्टन से जो है ये गीला एरिया अलग हो जाएगा और सूखा एरिया अलग हो जाएगा। तो गीला और सूखा एरिया अलग अलग क्यों रखना है? पूरा बाथरूम गीला करोगे, बड़ा बाथरूम बनाओगे तो उस केस में उसको सूखने के लिए टाइम लगेगा। बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़, फंगस, अलगी, ये सब चीज़ों अगर प्रॉपर स्लोप प्रॉपर स्लोप तो देना ही है, बट ये सब चीज़ें नहीं होगी, गीला एरिया सूखा एरिया डिवाइड नहीं होगा तो गीला एरिया ज़्यादा होने से फंगल एक्टिविटीज़ भी बहुत सारी डेवलप हो सकती है। तो इसके लिए ये सेग्रीगेट एरिया करना बहुत ज़रूरी होता है। ओके, ये हमारा कटआउट है, डबल हाइट हॉल, जैसे कि मैं बता चुका हूँ। नीचे के फ्लोर लिविंग जो है हमारा डबल हाइट है, नीचे के फ्लोर से, ग्राउंड फ्लोर से हमारे फर्स्ट फ्लोर की कनेक्टिविटी है। सेकंड जो बेडरूम है उसका स्लीपिंग पोजीशन हमने रखा है ईस्ट की तरफ, 11 फीट 9 इंच बाय 16 फीट 8 इंच का ये हमारा बेडरूम है। फिर से इसमें हमने क्या किया, ये बालकनी दिया है। फैमिली लॉन्च से ही आप बालकनी से नीचे देख सकते हो गार्डन में। फैमिली लॉन्च के विंडो से भी आपको गार्डन जो है वो दिखाई पड़ेगा। सेकंड बेडरूम से अटैच 10 फीट 8 इंच बाय 4 फीट 6 इंच का हमने यहाँ पे बाथरूम दिया है। यहाँ पे आपका शावर एरिया है और टॉयलेट सीट हमने यहाँ पे दिया है और यहाँ पे हमारा बेसिन दिया है। अभी टॉयलेट बाथरूम के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि काफ़ी जो हमने यहाँ पे देखे हैं, काफ़ी लोग जो है वो टॉयलेट सीट जो है वो सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ की तरफ ही रहना चाहिए, इस तरीके से प्रोविज़न करने के लिए कहते हैं। लेकिन Vastu के हिसाब से it is the first preference ना ही के ओनली प्रेफरेंस कि ना कि सिर्फ ही नॉर्थ ही होना चाहिए या फिर कुछ और डायरेक्शन रहेगा तो आपका कुछ बिगड़ जाएगा, ऐसा नहीं है। वो एक प्रेफरेंस है। आप नॉर्थ की तरफ फर्स्ट प्रेफरेंस दीजिए, सेकंड प्रेफरेंस आप साउथ ईस्ट भी रख सकते हैं और थर्ड लास्ट प्रेफरेंस आप उसको वेस्ट भी रख सकते हैं। इसका कोई हार्श इफेक्ट नहीं होगा। These are only preferences. तो यहाँ पे हमने टॉयलेट सीट इस तरीके से दिया है कि शावर एरिया ड्राई वेट कर दिया है डिवाइड, और इसके Vastu के हिसाब से कोई हार्श इफेक्ट नहीं है अगर हम इसको सीट को ईस्ट की तरफ भी रखते हैं। इनफैक्ट वॉल हंग सीट देने से जो है वो बाथरूम काफ़ी हद तक वेस्टर्न सीट नीट क्लीन भी रहता है। तो दिस इज़ our bathroom. तो एक तरफ हमने दिया है मिनी थिएटर, नाइन सीटर का एक बड़ी सी स्क्रीन यहाँ पे दी है और यहाँ पे 11 फीट बाय 14 फीट 10 इंच का मिनी थिएटर और सामने की तरफ जो है हमारा 10 फीट 8 इंच बाय 13 फीट का टेरेस। इस तरीके से दो बेडरूम्स हमने हमारे फर्स्ट फ्लोर पे दिए हैं। एक फैमिली लॉन्च बैठने का एरिया दिया है जहाँ और हमारा मिनी थिएटर दिया है। सेकंड फ्लोर जो कि हमारे इस घर का सबसे अच्छा फ्लोर है as with respect to your health. सभी फ्लोर अच्छे हैं, this is with respect to your बहुत अच्छा फ्लोर है। तो आप लिफ्ट से या फिर स्टेयरकेस से इस फ्लोर पे आ जाते हो, लॉबी में आ जाते हो। एक तरफ पूरा ग्लास दिया है और वहाँ से आपका 24 फीट 9 इंच बाय 14 फीट 10 इंच का जिम या फिर योगा हॉल इसको बना सकते हो। इस तरीके का हॉल दिया है। हॉल में ट्रेडमिल्स और ये सब बेसिक फुल बॉडी वर्कआउट के मशीन्स कहाँ पे रहेंगे वो प्रोविज़न हमने दिए हैं। दूसरी तरफ आप लॉबी से जाते हो ओपन टेरेस में, वो यहाँ पे हमने वुडन डेक का प्रोविज़न दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हो 12 फीट बाय 23 फीट 10 इंच का स्विमिंग पूल दिया है, जो कि आप जिम से भी एक्सेस कर सकते हो या फिर आप यहाँ से ओपन टेरेस से यहाँ से भी पूल को एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पे swimming pool filtration plant room भी हमने दिया है और हमारा जिम या फिर स्विमिंग पूल को जाते समय नहाना है, उससे पहले शावर लेना है, उसके लिए हमने 10 फीट 8 इंच बाय 4 फीट 6 इंच का यहाँ पे बाथरूम भी दिया है। एक और बहुत बढ़िया फैसिलिटी यहाँ पे आप देख सकते हो, जिसका प्रोविज़न ना के बराबर बहुत कम प्रोजेक्ट्स में नहीं होता, जैसे स्पा होता है, तो यहाँ पे हमने एक स्टीम चैम्बर दिया है जिसमें आप जाके जो हमारे जैसे पत्ते होते हैं आपके, जैसे निर्गुड़ हो गया, निर्गुड़ के झाड़ के पत्ते, या फिर हमारे कड़बादाम का झाड़ होता है उसके पत्ते, उनके पत्तों का जो है वो स्टीम जो है बॉडी पे लेने से काफ़ी अच्छी बॉडी की पेन हीलिंग होती है। एक वो ढलती उम्र के लिए या फिर ठीक है नए भी नौजवान भी लोग उसे लेंगे तो काफ़ी हद तक फ्रेश हो जाएँगे। तो इस तरीके का एक स्टीम चैम्बर यहाँ पे दिया है और स्टीम यहाँ पे एक अलग से प्रोविज़न दिया है कि जहाँ पे वो स्टीम का यूनिट रहे। काफ़ी सारी चीप चीज़ें हैं, वो ज़्यादा एक्सपेंसिव चीज़ नहीं है ये। तो ये एक प्रोविज़न हमने यहाँ पे किया है। अच्छा, स्विमिंग पूल हमने सेकंड फ्लोर पे लिया है, पर आप यहाँ पे देख सकते हो कि एडिशनल यहाँ पे पार्ट हमने यहाँ पे अटैच किया है स्विमिंग पूल को लग के, और ये ग्लास भी हमने दिया है। तो स्विमिंग पूल यूज़ करते समय पानी नीचे के फ्लोर पे उसके छींटे ना गिरे, उस तरीके उसका प्रोविज़न हमने यहाँ पे किया है। काफ़ी सारे डिटेल ड्राइंग्स भी हम इसके बना रहे हैं। तो I hope कि हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बेसिक इंडोर गेम्स या जिम या योगा हॉल ये सब और या स्टीम रूम, स्पा, ये सब चीज़ें आज हम अफोर्ड कर सकते हैं, तो इसमें इन्हें कम से कम प्लान में भी तो भी इंक्लूड कर सकते हैं। भले ही आप इनको बाद में लेटर ऑन स्टेजेस पे बनाए, तो स्विमिंग पूल आप अगर उसका प्रोविज़न आज रख रहे हैं तो डेफिनेटली उसके लिए आप आपके कॉलम उतने स्ट्रॉन्ग कर लोगे घर के, तो बाद में तो नहीं होगा क्योंकि स्ट्रक्चरल प्रोविज़न आप नहीं करोगे तो नहीं हो पाएगा। तो ये सब चीज़ें आपको इंक्लूड करनी चाहिए। I hope ये प्लान आपको पसंद हो, पसंद आया होगा और इसमें आप काफ़ी सारी चीज़ें जो है अडॉप्ट करोगे। अच्छा, एक चीज़ मैं यहाँ पे आ, मेरी मिस हो गई है। जैसे मैंने बताया कि ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर में कटआउट दिया है, ये यहाँ पे स्लैब डबल हाइट बीस फीट पे दिया है। फर्स्ट ये जो हमारा फर्स्ट फ्लोर है वहाँ पे भी हमने एक कटआउट दिया है फैमिली लॉन्ज में, जहाँ से हम लोग सेकंड फ्लोर से कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये तीनों फ्लोर में कनेक्टिविटी दिया है हमने, ग्राउंड, फर्स्ट, फर्स्ट और सेकंड, तीनों फ्लोर में हमने वर्टिकल कनेक्टिविटी दी है। किसी भी फ्लोर से कोई भी किसी भी फैमिली मेम्बर को जो है देख सकता है, आवाज़ दे सकता है। हर फ्लोर पे आपको घूमने की ज़रूरत नहीं है, वर्टिकल कनेक्शन रहेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने यहाँ पे हमारे प्लान में कवर किया है। तो आई होप ये आपको प्लान पसंद होगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत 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 धन्यवाद। आपके कमेंट्स जो है आप कमेंट बॉक्स में बिल्कुल दीजिए, जो भी इम्प्रूवमेंट्स आपको लगता है कि हमने इसमें करना चाहिए था वो भी आप हमें बताइए। अगर आप हमसे प्लान बना के लेना चाहते हैं, थ्री डी इंटीरियर जो भी एक्सटीरियर डिज़ाइन बनाना ले बना के लेना चाहते हैं, तो this is our contact number. आप हमसे संपर्क कर, कर सकते हैं, हमारे चार्जेस जान सकते हैं। फिर से बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। Thank you, good day. और ऐसे काफ़ी सारे वीडियोस के लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, उन्हें भी आप बिल्कुल ज़रूर देखिए।